ब्रेकिंग न्यूज ना आपण करणार आहोत. मुसळधार पावसानं हिमाचल प्रदेशला झोडपून काढलेलं आहे. अनेक ठिकाणी दरडी कोसळण्याच्या घटना घडलेल्या आहेत. इथल्या Summer Hill परिसरात दरड कोसळून मोठी दुर्घटना घडलेली आहे. दरड कोसळून इथं असलेलं एक पुरातन शिवमंदिर गाडलं गेलंय. यावेळेला मंदिरात श्रावणी सोमवारच्या निमित्तानं आलेले भाविकही ढिगाऱ्याखाली दबले गेलेत. आतापर्यंत 21 जणांचा मृत्यू झालाय, तर 20 ते 25 भाविक ढिगाऱ्याखाली अडकल्याची भीती व्यक्त होतीये. शिमल्यातली नेमकी सध्याची स्थिती काय याचा थेट आढावा आपण जाणून घेणार आहोत. हिमाचल प्रदेशवरनं आपले प्रतिनिधी रणवीर सिंग सध्या आपल्यासोबत आहेत. रणवीर, फिलहाल वहां के क्या हालात हैं?
जी हाँ, देखिए ये दुखद तस्वीरें यहाँ से दिखाना चाहेंगे कि रेस्क्यू ऑपरेशन किस तरह से चल रहा है। हाँ। जरा मंजर देखिए तबाही का, ये तस्वीरें जो है डराने वाली हैं। यहाँ पर जो रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है उसमें सेना के जवान आपको नजर आ रहे हैं, एसडीआरएफ के जवान हैं, जो अग्नि, अ, शमन विभाग के जवान हैं, पुलिस के जवान हैं, कुछ, कुछ समाज सेवी संस्था है वो और स्थानीय लोग यहाँ पर रेस्क्यू में जुटे हुए हैं। देखिए अभी तक जो है, अ, 5 जो शव हैं वो, अ, यहाँ पर रिकवर किए गए हैं, जिसमें एक मासूम 1.5 साल की छोटी बच्चे भी थी। बेहद, अ, जो है, अ, चिंता में डालने वाली ये तस्वीरें हैं, परेशान करने वाली हैं। और अब ये कोशिश की जा रही है कि शायद कोई ये जो मलबा आपको नजर आ रहा है, यहाँ पर आपको एसडीआरएफ के जवान नजर आ रहे हैं, इसके ठीक साथ मंदिर का कुछ अंश है, ऐसा लगता है कि शायद कोई कमरा है, तो कोशिश यहाँ पर की जा रही है कि शायद अंदर मलबे के नीचे, अ, या कोई, अ, इसका, अ, मंदिर का कोई ऐसा कमरा हो जो सुरक्षित हो, उसके अंदर ये तलाशा जा रहा है कि शायद कोई इंसानी जिंदगी अभी इसमें बाकी हो। तो कोशिश अभी, अ, इस रेस्क्यू ऑपरेशन की ये है कि मलबे के नीचे कोई ऐसी जिंदगी हो जिसको बचाया जा सके। और इसी के चलते, अ, जो है यहाँ पर, अ, ये बताया गया कि जो, अ, मशीनरी है उसका इस्तेमाल नहीं किया गया, मैनुअली ये सारा काम जो है यहाँ पर, अ, किया जा रहा है। तो सुबह करीब 7 से 7:30 बजे के बीच, अ, की ये घटना है और उसके बाद अब देखिए समय कितना हो चुका है और 5 शव अभी जो है रिकवर किए गए हैं। Himachal Pradesh के राज्यपाल यहाँ मौके पर आए थे, शिव प्रताप शुक्ल, मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, 2 कैबिनेट रैंक के मंत्री यहाँ पर पहुंचे थे, स्वास्थ्य मंत्री और लोक निर्माण विभाग मंत्री सीपीएस यहाँ पर, अ, मौके पर, अ, पहुंचे थे।
जी।
ये तस्वीरें जो हैं, अ, इस तरह की तस्वीरें Shimla में एक जगह और है फागली, वहां से भी कुछ इसी तरह की तस्वीरें हैं। प्रदेश के अलग-अलग हिस्सों में किस तरह की त्रासदी हुई है, लेकिन यहाँ पर मुश्किल बात यह है कि यहाँ अभी ये पता नहीं चल पाया है कि आखिर मलबे के नीचे कितने लोग हो सकते हैं।
जी।
जो स्थानीय लोग हैं जिनसे हमारी बात हुई थी वो ये कह रहे हैं कि 25 से 30 लोग हो सकते हैं। मुख्यमंत्री से जब बात की गई, मुख्यमंत्री ने भी ये कहा कि सही जो है आंकड़े का पता नहीं चल पा रहा है कि आखिर कितने लोग हैं, लेकिन कोशिश यहाँ पर यही, यही है कि जितने भी लोग यहाँ पर हो, अ, चाहे वो मंदिर के भीतर हो, हालांकि पूरी तरह से जो है क्षतिग्रस्त यहाँ पर मंदिर हुआ है, भूस्खलन की चपेट में ये पूरा मंदिर आया है, बेहद पुराना मंदिर था।
जी, जी। जी रणवीर, बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए. आपण आशा करूया की जास्तीत जास्त लोकांना सुखरूप या ढिगाऱ्याखालनं बाहेर काढण्यामध्ये यश येऊ दे. पण अत्यंत ही मोठी दुर्घटना घडलेली आहे. 21 जणांचा आतापर्यंत मृत्यू झाल्याची माहिती समोर आलेली होती. 5 मृतदेह आतापर्यंत हाती लागलेले आहेत. आपण यानंतर 25 मिनिटं 50 बातम्यांना सुरुवात.